ऐतिहासिक मोमेंट है। हमारा जनरेशन कभी ऐसा घटना नहीं देखा है। हम लोग सुना था कि जवाहरलाल नेहरू तीसरा बार प्रधानमंत्री बने थे, लेकिन हमारा जनरेशन वो देखा नहीं था। तो ये बहुत बड़ा सौभाग्य है भारत का इतिहास में। मेरा लगता है कि मोदी जी का नेतृत्व में एक स्वर्णिम भारत का और हम लोग अग्रसर होने जा रहा है।
इंडिया गठबंधन को लोग अभी भी पकड़ा रहे हैं कि सरकार
देखिए, ये लोग को कोई लोग है हारने भी वो लोग जश्न मनाते हैं। जैसे इंडी गठबंधन को, कांग्रेस को कोई जवाबदेही नहीं कर रहा है कि दस साल का बाद भी आपका संख्या सौ तक क्यों नहीं पहुंचा है। अगर आज मैं कांग्रेस में होते थे, मैं गांधी परिवार को जिम्मेदार बताता था कि आज दस साल हम लोग बाहर रहा, सुना हुआ, फिर भी हम लोग सौ सीट तक नहीं पहुंच पाया। ये एक उनका ऊपर जवाबदेही ना हो, इसीलिए लोग प्रोपोगंडा करके हारे हुआ पार्टी का भी विजय उल्लास मना रहा है। ये तो मैंने जीवन में कभी नहीं सुना था कि आप परीक्षा में आपको थर्ड डिवीजन मिले, फिर भी आप उत्साह करें, आप बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा आनंद उत्सव मनाइए। किस लिए मैंने फेल नहीं किया, कम से कम मैंने थर्ड डिवीजन मिला। लेकिन जो फर्स्ट डिवीजन मिला हुआ है उनको लोग दबाव डाल रहे हैं, भाई आपको नब्बे मिलना था, आपने अस्सी क्यों मिला। तो ऐसा ही वो लोग कर रहे हैं। लेकिन ठीक है, जनता तो सब कुछ देखते हैं, समझता है।